हेलो गाइस, मैं मनीष और आप सब देख रहे हैं Winsome Edu Classes. आज जो है एक बहुत ही ब्रेकिंग न्यूज आई है कि उत्तर प्रदेश में जो प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक अर्थात टीजीटी के लिए जो टीचर्स की वैकेंसी का नोटिफिकेशन आ चुका है, जो इसके रजिस्ट्रेशन है वो उनतीस तारीख से शुरू होगी और ऑनलाइन शुल्क भी जो है आज से ही जमा होना प्रारंभ होगा। और यहाँ पे जो अंतिम तारीख दी गई है वो सत्ताईस से ग्यारह दिया गया, मतलब करीब एक महीने तक का समय हम आपके पास है इस फॉर्म को भरने के लिए। और इस शुल्क जमा करने का अंतिम तारीख भी सत्ताईस ग्यारह ही है और भाग दो जो है इसका सबमिट करने का अंतिम तिथि जो है तीस से ग्यारह तारीख तक है। इसका मतलब कि आज से लेकर करीब एक महीने तक आप टीजीटी के जो फॉर्म्स आए हैं उसको भरने के भर सकते हैं। तो ये आगे देखते हैं इस फॉर्म्स के बारे में और क्या खासियत है। तो सबसे महत्वपूर्ण बात जो पिछले कई दिनों से समाचार में भी थी कि यह अब तक की सबसे बड़ी भर्ती होने वाली है। तो करीब बारह हज़ार नौ सौ तेरह पदों के लिए जो है ये भर्ती आई है। विषयवार अलग अलग विषयों में अनारक्षित आरक्षित भी है, बालक बालिका के हेतु अलग अलग जो भर्तियां इसमें आई हुई हैं। तो सबसे बड़ी बात यहाँ कुछ निर्देश दिए गए हैं। पहला निर्देश है कि अभ्यर्थियों द्वारा चयन बोर्ड की वेबसाइट जो है उस पर ही आवेदन किया जाएगा और किसी भी माध्यम से जो आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। तो वेबसाइट जो U P S E S S B dot O R G है, उत्तर प्रदेश की ऑफिशियल वेबसाइट, आप वहीं से जाकर जो है इस फॉर्म को भर सकते हैं। विज्ञापित पदों की संख्या घट व बढ़ भी सकती है, अर्थात बारह हज़ार जो पद हैं वो घट भी सकती हैं और बढ़ भी सकती हैं। प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक संवर्ग के प्रत्येक विषय के सापेक्ष एक ही आवेदन स्वीकार किया जाएगा, यद्यपि एक से अधिक विषय में पृथक पृथक आवेदन कर सकते हैं। अर्थात आप एलिजिबल इंग्लिश हिंदी दोनों के लिए हैं तो आपको अलग अलग प्रकार से आवेदन करना पड़ेगा। उसके बाद जो भाषा संबंधी प्रश्न पत्र होंगे वो उसी भाषा में होंगे, अर्थात हिंदी का प्रश्न पत्र मात्र हिंदी भाषा में, संस्कृत का प्रश्न पत्र संस्कृत भाषा में, अंग्रेजी का अंग्रेजी में और उर्दू का उर्दू में होगा। अर्थात आपके प्रश्न पत्र जो भाषा के प्रश्न पत्र रहेंगे वो दो भाषाओं में नहीं होने वाले हैं। ठीक है, उसके बाद ये परीक्षा का आधार क्या होगा? लिखित परीक्षा के आधार पर ही ये जो टीजीटी की भर्ती होगी वैकेंसी, इसका आधार जो है लिखित परीक्षा ही होने वाला है। आगे है कि जो पात्रता शर्तें जो आगे दी गई हैं उसको अभ्यर्थी जो है धारी करे और गलत या असत्य पाए जाने पर उनका अभ्यर्थन जो है तत्काल निरस्त कर दिया जाएगा। आर्थिक रूप से पिछड़े अर्थात ईडब्ल्यूएस के लिए दस प्रतिशत का क्षैतिक आरक्षण का प्रावधान किया गया है। ठीक है, और इसे यूपी में रहने वालों के लिए ही ये माना जाएगा। ठीक है, आगे भी ढेर सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं, मैं सीधे आता हूँ कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें के लिए। आगे यहाँ बताया गया लिखित परीक्षा में ऋणात्मक अंकन नहीं है, अर्थात जो निगेटिव मार्किंग की प्रक्रिया है वो इस पेपर में आपको देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद परीक्षा परिसर के अंदर मोबाइल फ़ोन, ब्लूटूथ आदि जो नहीं ले जा सकते हैं और किसी भी कठिनाई के लिए आप जो यहाँ पे हेल्पलाइन नंबर दिए गए हैं उस पर कॉल कर सकते हैं। आगे यहाँ बताया गया है कि ऑनलाइन आवेदन तो जो कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन होने वाला उसका प्रथम चरण यहाँ बताया गया है। बेसिकली यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फॉर्म में अभ्यर्थी को जो व्यक्तिगत सूचनाएं होती हैं वो, अर्थात उनका नाम, पिता का नाम, माता का नाम, जन्म तिथि, जेंडर इत्यादि सारी चीज़ें जो हैं आपको भरनी पड़ेगी प्रथम चरण में। उसके अलावा उक्त के अतिरिक्त यदि अभ्यर्थी वर्तमान में उत्तर प्रदेश के सहायता प्राप्त अशासकीय विद्यालय में तदर्थ शिक्षक है तो वो उसको भी इंफॉर्मेशन जो है भरनी पड़ेगी। मतलब तदर्थ शिक्षक के रूप में भी जो है आपको वहाँ पर देना पड़ेगा इंफॉर्मेशन। उसके बाद रजिस्ट्रेशन फॉर्म के बाद आपको वैलिडेट एवं प्रीव्यू का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पर आप कर सकते हैं और सभी सूचनाएं संपूर्ण होने पर सबमिट एप्लीकेशन पर जाकर उसे सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद आपको 16 अंकों का पंजीकरण संख्या प्राप्त होगा। तो उसके बाद आपको द्वितीय चरण में जाना पड़ेगा, जहाँ पे आपको शुल्क जमा करना होगा। शुल्क जो है तीन तरीके से पेमेंट हो सकते हैं, नेट बैंकिंग, कार्ड पेमेंट और अदर पेमेंट मॉडम से। बेसिकली हम सब नेट बैंकिंग या कार्ड पेमेंट से ही कर देते हैं, वरना आपको बैंक में जाकर चालान भी कटवाना पड़ेगा। यहाँ पे शुल्क कैसा कैसा होगा ये आप देख लीजिए। जो अनारक्षित सामान्य श्रेणी के लोग होंगे उन्हें सात सौ रुपये शुल्क देना होगा। पचास रुपये ऑनलाइन प्रक्रिया शुल्क अर्थात साढ़े सात सौ रुपया जो है जनरल कैटेगरी के लोगों के लिए होगा। ई डब्ल्यू एस के लिए साढ़े चार सौ रुपये शुल्क होगा। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए साढ़े सात सौ रुपये ही होगा। अनुसूचित जाति के लिए साढ़े चार सौ और अनुसूचित जनजाति के लिए दो सौ पचास। उसके अलावा स्वतंत्रता सेनानी, भूतपूर्व सैनिक, महिला, इन तीनों के लिए क्रमांक एक से पाँच तक उल्लिखित उनकी मूल श्रेणी के अनुसार। तो इन तीनों में जो जिस भी श्रेणी में आप आते हैं उसी अनुसार जो है आपको फी पे करना होगा। विकलांग के लिए जो है मूल श्रेणी के निर्धारित शुल्क के आधे का भुगतान करना होगा। अर्थात अगर आप ई डब्ल्यू एस से आते हैं और विकलांग हैं तो आपको साढ़े चार सौ की जगह उसका आधा पे करना होगा। अनुसूचित जनजाति के विकलांगों को ढाई सौ का आधा ही पे करना पड़ेगा। तो ये यहाँ पर आवेदन शुल्क के बारे में बताया गया है। आगे बढ़ने पर हम देखेंगे तृतीय चरण क्या होगा। फॉर्म सबमिट करने के लिए उसमें आपको पंजीकरण संख्या, शुल्क भुगतान का विवरण, जन्मतिथि इत्यादि भरने के बाद उसे आप कंफर्म करें। आपको अपना फ़ोटो भरना होगा। फ़ोटो की जानकारी भी दी गई है यहाँ पे कैसे फ़ोटो भर सकते हैं आप। बेसिकली यहाँ पर चश्मा वगैरह ना पहने रहें, चेहरा साफ से दिखाई दे, ये सब आप जानते ही होंगे, कॉमन सी चीज़ें हैं, ये कोई खास महत्वपूर्ण नहीं है, पर गलत होने पर कठिनाइयाँ पैदा कर सकती हैं। आगे रिक्त पदों की बात यहाँ पर की जा रही है तो उपयुक्त विज्ञापन संख्या में करीब बारह हज़ार नौ सौ तेरह पदों के सापेक्ष सहायता प्राप्त अशासकीय माध्यमिक विद्यालयों में वर्गावार अर्थात बालक और बालिका दोनों के आधार पर ही होने वाला है। आयु सीमा की बात की जाए तो आपकी आयु एक जुलाई 2020 को 21 वर्ष से कम ना हो। तो एक जुलाई 2020 को आपकी आयु 21 वर्ष से अधिक हो जाने पर ही आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। वेतनमान जो है सातवें पे ग्रेड के अनुसार होने वाला है, जो कि चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ के बीच में टीजीटी के लिए होने वाला है। आरक्षण के बारे में भी यहाँ सारी जानकारी दी गई है, जो आप पढ़ सकते हैं इसे। अर्हता की तिथि आवेदन प्राप्त प्राप्त करने की अंतिम तिथि जो है अर्हता तिथि मानी जाएगी। शैक्षिक योग्यता नीचे दी गई है। परीक्षा केंद्र सभी मंडल के जनपद मुख्यालयों का ही केंद्रों का निर्धारण किया जाएगा। अभ्यर्थी को कोई भी परीक्षा केंद्र आवंटित किया जा सकता है। ठीक है, आगे भर्ती प्रक्रिया यहाँ पे दी गई है। तो भर्ती प्रक्रिया जो है वो लिखित परीक्षा ही होगी। करीब 500 अंकों का प्रश्न पत्र होगा, 125 प्रश्न होंगे और हर प्रश्न का अंक जो है 4 अंक का होगा। तदर्थ शिक्षकों के लिए परीक्षा 465 अंक की होगी, जिसमें भी 125 अंक प्रश्न ही होंगे, जिसमें 3.72 अंक का एक प्रश्न होगा। बस इसकी समयावधि की बात करें तो 2 घंटे इसकी समयावधि होने वाली है और प्रश्न पत्र का स्वरूप जो है एमसीक्यू मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ही होने वाले हैं। ठीक है, आगे तदर्थ शिक्षकों के बारे में जानकारियाँ दी है। चयन हेतु मेरिट लिस्ट कैसे बनाई जाएगी, तो उसके लिए आपको लिखित परीक्षा का प्राप्तांक और सेवा आधारित अधिभार अंक के आधार पर ही बनाया जाएगा। ये किसके लिए बताया गया यहाँ पे, तदर्थ शिक्षकों के लिए होने वाला है। अभ्यर्थियों हेतु सामान्य अनुदेश यहाँ पे कोई खास चीज़ नहीं है, आप इसे पढ़ सकते हैं। यहाँ एक चीज़ बताया गया कि अपना नवीनतम फोटो ही लगाएं, कोई पुराना ज़्यादा पुराना फोटो ना लगाएं। और प्रत्येक विषय एवं वर्ग के लिए मात्र एक ही आवेदन पत्र मान होगा, हर विषय में आप एक ही आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ एक चीज़ और दिया हुआ है, प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक व प्रवक्ता पद अर्थात टीजीटी व पीजीटी की परीक्षाएं अलग-अलग तिथियों में संपन्न संपन्न होगी। तो यदि आप दोनों के लिए वो हैं, क्या करते हैं, दोनों के लिए योग्य हैं तो आप दोनों को आराम से भर सकते हैं। उसके बाद भाषा विषय का जो है भाषा में ही होने वाला है। आगे यहाँ पर अब वही सारी चीज़ें दी गई हैं, आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं या मेरे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन होकर इसे आप वहाँ पर ही इस नोटिफिकेशन को पूरी तरह पढ़ सकते हैं। अब मैं आपको सबको दिखा देता हूँ पदों की संख्या कितनी कितनी है। ये बहुत बड़ी वैकेंसी है तो पदों की संख्या हम देख लेते हैं। तो जी हाँ, ये बालक वर्ग के लिए है पदों की संख्या। हिंदी के लिए आप देख सकते हैं करीब 1742 पद हैं। गणित में 1822, यहाँ अपने अपने श्रेणी में जनरल के दस चौवन, दस पचास ऐसे करके मतलब अच्छी खासी संख्या है सीटों के लिए। गृह विज्ञान में छः सौ इकतालीस, उर्दू में पैंसठ सीटें हैं, अंग्रेजी में जो है पंद्रह सत्तासी सीटें हैं, एक हज़ार पाँच सौ सत्तासी, कला में सात सौ दस सीट, सामाजिक विज्ञान में तेरह सौ बानवे, सिलाई में उन्नीस, संस्कृत में नौ सौ अड़तीस, वाणिज्य में वाणिज्य में आपको एक सौ सत्ताईस सीटें देखने को मिलेंगी। कृषि में एक सौ चौरासी, शारीरिक शिक्षा में चार सौ संतानवे, संगीत में छः और संगीत गायन में दस। कुल मिला के एक ग्यारह हज़ार चार सौ इक्यावन पद जो हैं आपको देखने को मिल रहे हैं। सामान्य वर्ग के लिए छः सौ छः हज़ार चार सौ दस सीटें जो हैं यहाँ पर है। उसके बाद बालिका वर्ग के लिए आरक्षित सीटों की बात की जाए तो ये सीटें जो हैं बालिका वर्ग के लिए आरक्षित हैं, जो कि करीब संख्या में चौदह सौ बासठ सीटें आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। अब यहाँ हम बात करते हैं अर्हताएं मीन्स कौन-कौन एलिजिबल हो सकते हैं। तो जब आप हिंदी टीजीटी के फॉर्म भरेंगे तो आपको बीए हिंदी एवं संस्कृत के साथ इंटरमीडिएट अथवा समकक्ष परीक्षा एवं बीएड होना अनिवार्य है। ठीक है, यहाँ देखिए अनिवार्य प्रशिक्षण अर्हता लिखा गया है, तो बीएड आपके पास होना चाहिए या अन्य समकक्ष डिग्री कुल मिला के बीएड होना चाहिए। इसके अलावा आप बीए में हिंदी एवं संस्कृत विषय के साथ अथवा समकक्ष परीक्षा एवं बीएड, तो हिंदी में आपको जो है हाई स्कूल सॉरी इंटर में हिंदी संस्कृत होना चाहिए या बीए में हिंदी संस्कृत के साथ बीएड होना चाहिए, तब आप हिंदी टीजीटी के लिए एलिजिबल होंगे। और उसके पश्चात आप एमएड, पीएचडी या खेल कूद में भी राज्य स्तर में काम किए हैं तो आपको उसमें ज़्यादा वरीयता प्राप्त होती है। गणित की बात करें तो बीए अथवा बीएससी में आपका सब्जेक्ट गणित होना चाहिए और बीएड यहाँ भी काम करेगा। गृह विज्ञान भी आप देख सकते हैं, गृह गृह विज्ञान महाविद्यालय इलाहाबाद का टीसी, लेडी इरविन कॉलेज दिल्ली का डिप्लोमा इत्यादि चीज़ें आपको गृह विज्ञान में चाहिए और बीएड डिग्री यहाँ भी अनिवार्य है। उर्दू में भी यही काम करेगा। अंग्रेजी में आप देख लीजिए कि बीए अंग्रेजी साहित्य या यूजीसी द्वारा मान्यता प्राप्त किसी भी विश्वविद्यालय या डिग्री कॉलेज में तीन वर्ष का स्नातक कोर्स और बीएड आपको यहाँ पर भी होना चाहिए। संस्कृत में वाराणसी संस्कृत विश्वविद्यालय द्वारा प्रदत्त शास्त्री या आचार्य की उपाधि प्लस बीएड और या बीए संस्कृत आपको यहाँ पर होना चाहिए। वाणिज्य में बीकॉम प्लस बीएड, कृषि में बीएससी कृषि और प्लस बीएड। उसके बाद हम बात करेंगे यहाँ कला में, तो यहाँ बहुत लंबी चौड़ी इसकी दी गई है तो आप इसे पढ़ सकते हैं इस लिस्ट को कला के लिए भी। यहाँ विज्ञान का महत्वपूर्ण देखने को मिल रहा है कि विज्ञान सिर्फ भौतिक विज्ञान और रसायन विज्ञान के लिए बीएससी होगा, अर्थात जीव विज्ञान का यहाँ पर कोई भी नहीं दिया गया। और सामाजिक विज्ञान में बीए में आपके पास इन चारों में से कोई दो सब्जेक्ट हो और उसके साथ आपके पास होना चाहिए बीएड, अर्थात टीजीटी में बीएड जो है अनिवार्य है। उसके बाद यहाँ पर संगीत गायन एवं संगीत वादन के बारे में दिया गया है, तो यही टीजीटी की वैकेंसी के बारे में इतनी इन्फॉर्मेशन आज जो है जारी हुई है। तो TGT ENGLISH की जो तैयारी है, TGT ENGLISH से रिलेटेड वीडियो जो है आपको इस चैनल पर मिल सक मिल जाएंगी। तो अगर आप इससे जुड़े रहना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें। Thank you.